Seth Rollins ने बहुत एक्सपेंसिव जूते खरीदे हैं। Seth Rollins अभी फ़िलहाल जो है स्नीकर्स के स्टोर पर जाते हैं और कॉम्प्लेक्स वगैरह जो है वो अपने यूट्यूब पर वीडियो डालते, WWE भी उसको शेयर करती हैं। तो यहाँ पर रॉलिंस ने छः जोड़ी जूते खरीदे, तीन अपने लिए और तीन बैकी लिंच के लिए, और यहाँ पर वो वर्ल्ड टाइटल के साथ जाते हैं। और इसकी प्राइस सुनोगे तो आप हैरान हो जाओगे क्योंकि इसकी प्राइस है लगभग दो लाख सत्रह हज़ार रुपये से भी ज़्यादा। और इसके जो है लगभग सवा दो लाख के Seth Rollins ने अपने लिए जूते खरीदे, जो कि रेयर शूज़ है, जो कि रॉलिंस ने स्नीकर से खरीदे हैं और रॉलिंस के फेवरेट ये शूज़ थे। बाकी ये फ़िलहाल कुछ रॉलिंस ने जो है यहाँ पर शूज़ वगैरह खरीदे हैं और रॉलिंस काफ़ी अच्छी चीज़ें और काफ़ी अपने शौक़ पूरे कर रहे हैं। गंथर की हम लोग बात करते हैं तो गंथर ने रिसेंट के इंटरव्यू में बहुत सारी बातें कही है regarding Brock Lesnar and Roman Reigns. एक तरीके से उन्होंने चैलेंज दिया है और वो Brock Lesnar के बारे में कहते हैं Brock Lesnar एक बहुत एंटिसिपेटेड wwe superstar हैं एंड वो कहते हैं कि इन फ्यूचर Brock Lesnar मेरे लिए एक बहुत बड़ा हर्डल बनने वाला है मेरे रास्ते के ऊपर। एंड वो कहते हैं कि बड़ा जो है कांटा है Brock Lesnar इन फ्यूचर उनके रास्ते में और डेफिनेटली एक ना एक दिन इनके भी पाथ क्रॉस होने ही वाले हैं, शायद अगले साल का रेसलमेनिया में भी वो हो सकता है। तो डेफिनेटली wwe जो है गंथर एंड Brock Lesnar की स्टोरी लाइन करेगी। वही Roman reigns की बात है तो Roman reigns के बारे में कहते हैं कि Roman reigns काफ़ी कमाल के सुपरस्टार भी हैं एंड फेस करना Roman reigns को ऐसा उनसे क्वेश्चन पूछा जाता है तो वो कहते हैं हाँ इंटरेस्टिंग है, ये देखना कि शोडाउन के अंदर किसकी विक्ट्री होती है। तो एक तरीके से उन्होंने Roman Reigns and Brock Lesnar दोनों को ही एक तरीके से Brock Lesnar and Roman Reigns को गंथर ने चैलेंज किया है। तो ये फिलहाल कुछ अपने ring general Gunther intercontinental champion इस रिसेंट के इंटरव्यू के अंदर बात करते हुए दिखाई देते हैं अपने Gunther Brock Lesnar and Roman Reigns के बारे में और और भी बहुत सारी बातें कहते हैं अपने गंथर। लेकिन यहाँ पर से जो अपने गंथर हैं वो बात करते हैं कि एक Female मेंबर के बारे में जो कि ऐड हो सकती है Imperium में, तो उन्होंने नाम लिया इयो स्काई का, जो कि है mister Money in the Bank winner और वुमेन्स एम I T B की विनर, और साथ ही में उन्होंने नाम लिया the queen Charlotte Flair का। तो इन दोनों में से कोई जो है हो सकती Imperium में, अगर वो अगर लेते किसी को, किसी विमेन सुपरस्टार को Imperium के अंदर। तो ये फिलहाल कुछ गंथर का कहना है। बाकी आप देखना चाहोगे Imperium फैक्शन के अंदर एक Female मेंबर और क्या शार्लेट फ्लेयर या फिर इयो स्काई को इस वाले फैक्शन को ज्वाइन करना चाहिए, आप आपके ओपिनियंस बता सकते हैं कमेंट के अंदर। लेकिन फिलहाल कुछ अपने रिंग जर्नल गंथर की बातें हैं। Summerslam की हम बात कर लेते हैं तो Summerslam एक सोल्ड आउट शो तो हो ही चुका है लगभग, क्योंकि इसकी टिकट SELLING बहुत तगड़ी हो चुकी है। पैंतालीस हज़ार से ज़्यादा टिकट सोल्ड आउट हो चुकी है, forty five thousand ticket already sold out हो चुकी हैं और यहाँ पर से मे बी wwe पच्चीस पचास हज़ार जो है टिकट सोल्ड आउट कर सकती हैं, क्योंकि और भी मैचेस बाकी है, एक हफ्ता है लगभग। और wwe जो है Roman reigns के मैच के बाद बहुत ज़्यादा टिकट SELLING बढ़ी है, तो ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ है Summerslam के टिकट्स के रिगार्डिंग। आज हमने रॉ के अंदर ये सीन देखा कि, देखा कि Kevin Owens के साथ कुछ इंजरी वाला WWE एंगल दिखा रही है, तो इसके पीछे एक्चुअल क्या चीज़ है, क्या वो रियल में इंजर्ड है या फिर स्टोरी लाइन इंजरी है। तो गाइस ये एक रियल इंजरी बताया जा रहा है, रिब्स के अंदर इनको इंजरी है और इसीलिए वो WWE से टेलीविज़न से थोड़े टाइम के लिए गायब रहेंगे। लेकिन अभी बताया ये नहीं जा रहा है कि कितने टाइम का वो टेलीविज़न से ऑफ लेने वाले हैं। और दिक्कत भी है क्योंकि उनके पास अनडिस्प्यूटेड टैग टीम चैंपियनशिप्स भी है, जो कि सैमी ज़ेन तो क्या अकेले डिफेंड करेंगे तब तक, ये देखना होगा। एंड होपफुली वो जो है जल्दी से जल्दी रिकवर हो जाए। तो गाइज जो रोंडा राउजी एंड शीना बेजलर का WWE मैच सेटअप कर रही है, ये एक fight pit match हो सकता है। इसके बारे में क्या अपडेट है, शीना बेजलर ने चैलेंज तो किया, लेकिन Twitter पर ये बहुत सारी बातें आ रही कि शायद WWE एक fight pit match करवा सकती है इन दोनों के बीच। Fight pit match extreme rules में देखा था ना रॉलिंस एंड रिडल का, तो वही WWE ऐसा कर सकती है शायद कि इनका एक fight pit match कर दें और एक स्टिपुलेशन के साथ, क्योंकि ये एमएमए से दोनों बैकग्राउंड से बिलोंग करती है, तो एक काफ़ी अच्छा WWE जो एक्शन दिखाने के लिए एक ऐसी स्टिपुलेशन डाल सकती है। बाकी क्या आप देखना चाहोगे, लेकिन फैंस ने भी इस चीज़ के अंदर थोड़ा सा इन्वेस्ट करना चाहिए। बाकी let's see Survivor Series war games की बात करते हैं हम लोग, तो ये काफ़ी अच्छा कंसेप्ट बैक, रिसेंट के WWE के लास्ट ईयर में था कि बैकलैश, सॉरी सर्वाइवल सीरीज़ के अंदर वॉर गेम्स की स्टिपुलेशन डाली और काफ़ी कमाल का ये मैच था। तो बताया जा रहा है इस साल सर्वाइवर सीरीज़ होगा, वॉर गेम्स नहीं होगा, लेकिन इसके अंदर एक वॉर गेम्स का मैच होगा और एक वॉर गेम्स WWE मैच इस वाले शो के लिए करेंगी, लेकिन पता नहीं क्या वो मेंस का होगा या फिर वुमेंस का होगा, तो let's see कौन सा मैच होता है। लेकिन इस साल एक वॉर गेम्स का मैच WWE 100% करेगी, ऐसा फिलहाल कुछ अपडेट का कहना है। बाकी आज की ये वाली वीडियो बस इतनी सी थी। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हो एंड मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर।